हाई एवरिबॉन सबसे पहले मैं यूज करती हूँ आइस रोलर अपनी पेस पर पूरे आइस को रपकर इससे क्या होता है फीस से पॉफिनेस दूर होती है और से इरिटेशन होती है वो से भी सूथ करता है एंड पोर्स को भी टाइटन करता है एंड ब्लॉट सर्फिलेशन भी रहता है सबसे सेक जो मेरा स्टैप बहुत है रोहता है वो धो होता है प्लेकेटाण भाहटा को रिमूड करना थे रहाभ और इस इससे अच्छे तरीके से सारे फ्लेक एट्स वाइट्स रीमूब हो जाते हैं और इसके बाद मेरी नोस काफी सोप बलगने लग जाती है मेरी फ्लेक एट्स और वाइट्स प्लाज हो जाते हैं इसलिए मगल से यूज़ करना परता है पूर पाल्याचर यो के का नेनोर एक सबस्क्राइबूंDI के मदलिन गते इसके में आपकूलियश्ट भी हो जाती हो जाती हो इससे हो जाता है काफी अच्छा ये फेस्पेक है इसलिए मैं इसे भी यूस करते हैं करते हैं कर दो मैं शीट मास्क यूज़ करती हूं एक अच्छा है और यह आपकी स्किन को ब्राइटनिंग करता है आप इसके साथ आपकी स्किन को सूर्थिंग और नरिशमेंट भी देता है वहां पी अच्छा शीट मास्क है और बाकी का बचा सीरा मैं अपने आर्म्स पर नेक पर और हैंड्स पर अपलाई कर लेती हूँ काई झाल अब और उसके बाब में अपने फेस पो अश्चे तरीके से मॉस्टराइज कर लेती हूं मैं सारे प्रोड़क्ट ओयल बेस्ट यूज करती हूं कि मेरी स्किन ओईली है तो ओयल बेस प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट इसूट करते हैं इसके बाद में स्किन काफी स्मूथ है और फ्राइटर लगने लग जाती है और नेक्स्ट एप होता है जो में स्टेप है वो है संस्क्रीन मैं कभी भी संस्क्रीन लगाना नहीं बोलती ये तो जुरूर मैं लगाती ही हूँ अच्छे तरीके से अपने फेस पर नेक पर अच्छे तरीके से मैं संस्क्रीन यूज़ कर लेती हूँ इसके बाद मैं लिपम यूज़ कर लेती हूँ इससे मेरे लिपस काफी हाइड एंड ग्लोसी रहते हैं पूरा देल ये थी आज की वीडियो मैं सारे पॉर्टक इस्क्रीशन बॉक्स में मैं मैंशन करतोंगी I hope you like this video So if you enjoy this video please give it a thumbs up and don't forget to hit the subscribe button and ring the notification bell So you never miss an update from me